जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Pankaj Fauji study group पे। चैनल पर पहली बार आए थे दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना चैनल, क्योंकि हम बात करने वाले हैं आज SSC GD के बारे में। काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि भाई नॉर्मलाइजेशन क्या बोला है, क्योंकि आपको पता है कि जिसके भी बच्चे से मैं पूछ रहा हूँ या मैं बता रहा हूँ कि आपकी जो मेरिट रहने वाली है पिछले साल से इस बार आठ से दस नंबर कम रहने वाले हैं। किसी से भी पूछ लीजिएगा आप, वो अपने नंबर जो बताएगा पचास से साठ या साठ से सत्तर, दो कैटेगरी में डिवाइड कर लिया है, पचास से साठ और साठ से सत्तर। सत्तर वाले जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं है, पाँच परसेंट मान लीजिएगा या कम ही है, इतने नहीं है। और मेरिट हमेशा नॉर्मल करके बनती है, एवरेज निकाल के बनती है कि भाई कितने बच्चों के किस तरह से मार्क्स आए हैं। तो इस वीडियो में हमें यही सब कुछ जानने वाले हैं कि आपके नंबर किस फैक्टर में बढ़ने वाले हैं, आपके नंबर कितने बढ़ने वाले हैं, टोटल डिटेल में बताने वाला हूं। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों आपको पता है कि पिछली वैकेंसी साठ हज़ार के प्लस थी और इस बार आपकी पच्चीस हज़ार के आसपास वैकेंसी है और वैकेंसी काफ़ी स्टार्टिंग से बढ़ने वाली है और आपके फिजिकल भी जल्दी आपको देखने वाले मिलने वाले हैं। तो आपके नंबर आ रहे हैं, मुझे पता है आपके नंबर कितने आ रहे हैं, आपके नंबर आ रहे हैं साठ से पैंसठ के बीच में। मुझे पता है आपके नंबर साठ से पैंसठ के बीच में आ रहे हैं, क्योंकि मेरे कुलीग जितने भी हैं, मेरे दोस्त या जो एग्जाम जिन्होंने दिया है उनके मुझे पता है कि कितने नंबर आ रहे हैं, साठ से पैंसठ के बीच में नंबर आ रहे हैं सभी के। कुछ बच्चे ऐसे सत्तर वाले, तो सत्तर वाले के हिसाब से मेरिट नहीं बनेगी या सत्तर वालों के नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ जाएंगे, ऐसा नहीं है। जिसके चालीस नंबर, जिसके तीस नंबर, जिसके चालीस नंबर, जिसके साठ नंबर नंबर है, उनके नॉर्मलाइजेशन के बाद कितने बढ़ जाएं, क्या पता सत्तर बढ़ जाएं, तीस बढ़ जाएं, क्योंकि सीजीएल का आपको रिसेंटली उदाहरण है कि कितने कितने नंबर बढ़े हैं और एक्चुअली बढ़ते हैं नॉर्मलाइजेशन के बाद। तो अभी ये कहना कि मेरे तो साठ नंबर है मेरा सिलेक्शन हो गया, मेरे पचपन नंबर यार मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, ये बिल्कुल बेवकूफ़ी है। आप पंद्रह दिन वेट कर लीजिएगा, आपका फाइनल कट ऑफ लगने वाली है, फाइनल मेरिट आ जाएगी फिजिकल के, उसके बाद आपको क्लियर हो जाएगा कि आपके नंबर कितने बनने वाले हैं। नॉर्मलाइजेशन की बात करूं कि किस किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, तो देखिए नॉर्मलाइजेशन जो डिपेंड करेगा आपका, एक तो करेगा आप कि आपका पेपर जो है किस शिफ्ट में है, क्योंकि स्टार्टिंग में जिसके शिफ्ट वाले होते हैं अधिकतर ये देखा गया है कि पहली जिसके शिफ्ट होती है उनके नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए कि आपका जो एग्जाम है एक महीने चला और किसी का फर्स्ट शिफ्ट में ही पड़ गया और किसी का लास्ट में एक महीने बाद पड़ा, तो लास्ट वाले को बेनिफिट ज़्यादा होता है, क्योंकि वो पैटर्न का पैटर्न समझ लेता है कि किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, किस तरह की उसको आउटसोर्सेज अधिक मिल जाते हैं और उसको चांसेस ज़्यादा मिलते हैं आगे बढ़ने के, क्योंकि अपने पूछ लेता है इधर उधर से कि भाई क्या पैटर्न चल रहा है एग्जाम का। और जिसका फर्स्ट शिफ्ट में ही पड़ गया उसको कहीं से इतना आउटसोर्सेज मिलता नहीं है, तो जो बोर्ड है वो बेनिफिट देता है जिसकी स्टार्टिंग में शिफ्ट रहती है। अभी तक तो ये चलन है, एक तो हो गया ये, और दूसरा हो गया कि अगर आपका शिफ्ट हार्ड है, क्योंकि आज के टाइम में अगर देखा जाए तो किसी को भी अपना जो शिफ्ट है वो हार्ड लगेगा ही नहीं। किसी का ए बी सी डी लिखने भी आएगा तो वो अपने आप को हार्ड ही बताएगा, बोले यार मेरे में तो बहुत हार्ड शिफ्ट आ गई। तो ये डिपेंड करेगा आपका बोर्ड, जो एसएससी डिपेंड करेगा कि भाई किसके किस शिफ्ट को हार्ड माना जाएगा, किस शिफ्ट को नॉर्मल माना जाएगा, और किस तरह से होता है। एक देखिए क्या करता है, दूसरा फैक्टर करता है आपकी एक्यूरेसी पे। आपने पहला जान लिया, पहला होता है हार्ड शिफ्ट और नॉर्मल शिफ्ट के ऊपर, दूसरा से होता है आपका एक्यूरेसी के ऊपर। मान लीजिए दो बच्चे, एक मैं हूं और एक आप हैं, आपने भी सत्तर क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, मैंने भी सत्तर क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं। आपके जो नंबर है वो पचपन बैठ रहे हैं, मेरे नंबर पैंसठ बैठ रहे हैं। समझा समझाता हूं दोबारा, हमने और आपने मिलकर, मैंने आपने किए हैं सत्तर क्वेश्चन अटैम्प्ट, मैंने भी सत्तर क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, लेकिन आपके पचपन नंबर बैठ रहे हैं और मेरे पैंसठ नंबर बैठ रहे हैं। मतलब आपसे ज़्यादा मेरे क्वेश्चन ठीक गए हैं, मतलब मेरी एक्यूरेसी आपसे अच्छी है। आपने भी सत्तर किए हैं, मैंने भी सत्तर किए, आपके पचपन बैठते हैं, मेरे पैंसठ बैठते हैं। इसका मतलब आपसे मेरे दस क्वेश्चन सही गए हैं, ज़्यादा एक्यूरेसी मेरी अच्छी है। नॉर्मलाइजेशन में भी मेरे नंबर बढ़ने वाले हैं आपसे, क्योंकि एक्यूरेसी ठीक है, मैं आपसे ज़्यादा इंटेलिजेंट माना जाऊंगा, क्योंकि आपने भी सत्तर अटेम्प्ट किए, मैंने भी सत्तर किए, आपने गलत ज़्यादा किए हैं, मैंने दस नंबर के क्वेश्चन दस क्वेश्चन सही किए हैं। तो एक्यूरेसी पे भी डिपेंड करता है कि आपने किस तरह की एक्यूरेसी देखी है। देखिए, सबके क्वेश्चन ठीक नहीं हो सकते, सबके नंबर सत्तर नहीं आ सकते, तो जो नॉर्मलाइजेशन होता है वो सत्तर नंबर से कंपेयर नहीं होगा। उस शिफ्ट में किसके नंबर किस तरह से आए हैं उनको उठा के जिसकी शिफ्ट हार्ड होगी उनको दस दस बीस बीस तीस तीस नंबर भी ठीक कर देते हैं, तीस तीस नंबर बढ़ा देते हैं। तो अगर मान लीजिएगा आपके साठ नंबर आए और तीस नंबर और ऊपर बढ़ा दिए जाए तो कितने नंबर बढ़ जाएंगे, आप अनुमान लगा लीजिए। साठ प्लस तीस कितने नंबर चले जाएंगे, नब्बे नंबर के आसपास आपके बढ़ जाएंगे। तो अभी ये लेकर कि भाई मेरे तो इतने कम आ गए, मेरा तो होगा नहीं, नहीं होगा, ये बेवकूफ़ी वाली बात है। अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिएगा, पंद्रह दिन का वेट कर लीजिए, दस दिन का वेट कर लीजिएगा। जैसे ही आपकी कट ऑफ लगती है आपको डाटा क्लियर हो जाएगा, आपके नंबर कितने बैठ रहे हैं और कहीं मैंने पहले गलती तो नहीं कर दी अपने घर पे बैठ बैठ करके कि यार मेरे नंबर तो कम है। किसके कितने नंबर बढ़ जाए कोई नहीं जानता। अगर आपकी एक्यूरेसी ठीक है, सबसे बड़ा फैक्टर है एक्यूरेसी का और एक आपका शिफ्ट का, कि सब शिफ्ट आपकी हार्ड I थी, नॉर्मल आई थी, मॉडरेट आई थी, तो ये डिपेंड करेगा सब कुछ मिला के। तो आपके अगर साठ नंबर है और आपका शिफ्ट हार्ड है तो आपके तीस से चालीस नंबर बढ़ने के भी चांसेस हैं, दस नंबर भी बढ़ने के चांस हैं। अगर आपकी एक्यूरेसी ठीक है तो और बढ़ जाएंगे, अगर एक्यूरेसी ठीक नहीं थी वो आपके डाउन हो जाएंगे। तो अभी वेट कर लीजिएगा कि आपकी नॉर्मलाइजेशन के बाद आपके नंबर कितने आते हैं। और आप किसी भी अकेडमी के चक्कर में मत पड़िए, अपना पेपर, अपने पैसे वेस्ट करने हैं, अपनी फैमिली के पैसे वेस्ट करने हैं तो आप चले जाइए कहीं भी। पाँच किलोमीटर की रेस है, मैं एग्जाम्पल हूँ आपके सामने कि मैंने किसी की अकेडमी ज्वाइन नहीं की, कहीं तैयारी नहीं की। मैं सुबह उठता हूँ, सुबह नॉर्मल आप फौज की तैयारी करें तो आपको धर्म बनता है, आप सुबह उठेंगे उठेंगे उसके बाद ग्राउंड जाइए, थोड़ा बहुत चक्कर मार लीजिएगा। अगर कहीं भी जो भी संसाधन है उससे तैयारी के लिए कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। कहीं, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, किसी भी अकेडमी, किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट कहीं ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है फिजिकल से रिलेटेड। एटलीस्ट SSC GD यार बड़े यार इजीली निकाल लोगे, विश्वास कीजिए निकाल लोगे, हकीकत बता रहा हूँ। तो ये सब कुछ था। अगर कोई भी वैकेंसी से रिलेटेड या कुछ भी आपको गाइड करने से रिलेटेड कुछ भी ऐसा आएगा कि आपको जानना जरूरी है तो मैं इस चैनल के माध्यम से आपको जल्द से जल्द बताने की कोशिश करूँगा। चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।